स्वागत है दोस्तों आपका आपकी अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। SSC CHSL, NTPC group D आदि एग्जामों में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, संख्या पद्धति का क्वेश्चन है, उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। क्या बोल रहा है, उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योग पंद्रह है। क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं दोस्तों? क्रमागत संख्याएं ऐसी संख्याएं होती हैं जो क्रम से आए। क्रम से आए मतलब जैसे एक हो गया तो उसके बाद आने वाली संख्या क्या होगी, दो होगी, उसके बाद क्या होगा, तीन होगा, उसके बाद चार होगा। इस प्रकार की संख्याएं क्रमागत एक एक, अगर इसमें एक जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा, इसमें एक जोड़ेंगे तो तीन हो जाएगा। इस प्रकार की संख्याएं क्रमागत संख्या कहलाती हैं। जैसे अगर आप मान लेते हैं, माना पहली क्रमागत संख्या यक्स है तो यक्स में एक जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वन हो जाएगा। एक और जोड़ देंगे, दो जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, x plus one plus one यानी क्या हो जाएगा, यक्स प्लस दो। इस प्रकार की संख्याएं क्या होती हैं, क्रमागत x, x plus one, x plus दो, इस प्रकार की संख्याएं यक्स प्लस तीन, इस प्रकार की संख्याएं क्या होती हैं, क्रमागत यानी क्रम से आने वाली संख्याएं क्या कहलाती हैं, क्रमागत संख्याएं। तो उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। तीन क्रमागत संख्याएं कौन कौन सी, यक्स हो गया, यक्स प्लस वन हो गया, प्लस एक्स प्लस टू हो गया, क्योंकि योगफल बोल रहा है तो प्लस प्लस कर देंगे, बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह। उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। तो इसको रैखिक समीकरण है, सिंपल सा हल कर लेंगे तो यक्स यक्स और यक्स मिलकर थ्री एक्स प्लस थ्री बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। यहाँ से तीन एक्स बराबर पंद्रह माइनस तीन हो जाएगा, तो यहाँ से तीन एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा। तो एक्स इज इक्वल टू चार हो गया। एक्स इज इक्वल टू क्या निकल कर आया, चार हो जाएगा। तो तीनों क्रमागत संख्याएं क्या हो जाएंगी, तीन क्रमागत संख्या, तीन क्रमागत संख्या पहली तो चार हो जाएगी, दूसरी एक्स प्लस वन यानी पाँच हो जाएगी, तीसरी क्या हो जाएगी, एक्स प्लस टू, एक्स की जगह पर चार रखेंगे तो चार दो छः हो जाएगी। यही क्या हो जाएंगी तीनों क्रमागत संख्याएं। तो इसका क्या बोल रहा है, गुणनफल बोल रहा है, गुणनफल कितना होगा तो गुणा कर देंगे तो छः पंचे तीस, तीन चौक बारह, एक सौ बीस, यही क्या होगा इसका गुणनखंड, गुणनफल निकल कर आएगा। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। इस प्रकार आप एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बिल्कुल इजी से। केवल ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए कि तीन क्रमागत संख्याएं, चार क्रमागत संख्याएं, क्रम से आने वाली संख्याएं क्रमागत संख्याएं कहलाती हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आप हल करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका योगफल तीस है। जिनका योगफल तीस है, तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका योगफल क्या है, तीस है। तो इसे आप हल करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आओ तो लाइक करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।